भारत में last model passenger carrier segment में इलेक्ट्रिक ई रिक्शा की डिमांड काफ़ी ज़्यादा है। इस तेजी से उभरते सेगमेंट में कई नए ब्रांड अपने लोकल डिजाइन और डेवलप व्हीकल्स के साथ एंट्री कर रहे हैं। अगर आप भी इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर को खरीदना चाहते हैं लेकिन कंफ्यूज हैं कि कौन सा मॉडल लें, तो ऐसे में Mahindra का entry level electric rickshaw E Alfa mini आपके लिए बेहतर चॉइस हो सकता है, जो कम रनिंग कास्ट और लंबी बैटरी रेंज के साथ आपको प्रॉफिट कमाने में मदद कर सकता है। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel auto bike junction में। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दें। दोस्तों आज Mahindra की E Alfa mini passenger three wheeler के mileage range, battery capacity, features, specification और ऑन रोड प्राइस के बारे में इस वीडियो में जानेंगे। क्या यह इलेक्ट्रिक ई रिक्शा आपको लेनी चाहिए या फिर नहीं लेनी चाहिए, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। अल्फा मिनी ई रिक्शा में 48 वाट 120 एएच बैटरी और 1000 वाट ब्रशलेस डीसी मोटर दी गई है, जो 3.2 एनएम का टार्क जनरेट करती है। इसमें डायरेक्ट टाइप ट्रांसमिशन दिया गया है, जिसकी टॉप स्पीड 25 किलोमीटर प्रति घंटा है और फुल चार्ज में इसकी ड्राइविंग रेंज 90 किलोमीटर है। यह Alfa mini electric passenger e rickshaw 5 से 6 घंटे में फुल चार्ज हो जाती है। सवारी के दौरान आराम प्रदान करने के लिए Mahindra E Alfa mini cabin में एडजस्टेबल सीट मिल जाता है। दोस्तों सामने से लुक काफी बेहतर दिखाई देता है। अगर सामने के साइड की बात की जाए तो यहाँ पर काफी अच्छी और चौड़ी विंडशील्ड मिल जाती है और विंडशील्ड को साफ सफाई के लिए आपको सिंगल वाइपर यहाँ पर दिया गया है। और इसी विंडशील्ड पर ऊपर की तरफ आपको इस शोरूम का नाम, ब्रदर्स ऑटो का स्टिकर और एड्रेस वगैरह देखने को मिल जाता है। Mahindra का यह शोरूम आपको Gidhai power house petrol pump के सामने डिस्ट्रिक्ट बस्ती में मिल जाएगा। आप यहां से Mahindra की कोई भी ऑटो या व्हीकल खरीद सकते हैं कम से कम डाउन पेमेंट पर। साथ ही दोस्तों बैक साइड में देखने के लिए फ्रंट में ही आपको साइड मिरर लगा मिल जाता है। व्हाइट बॉडी कलर पर यहाँ ब्लैक कलर में आपको लाइनिंग फाइबर की पट्टी लगी मिलती है। साथ ही नीचे की तरफ आपको अल्फा मिनी का स्टिकर लगा मिलता है। इसके थोड़ा और नीचे आपको हाइड्रोजन बल्ब के साथ दोनों साइड में हेडलाइट लगे मिल जाते हैं, जो कि रात के समय काफ़ी तेज रोशनी देते हैं। और आपको यहीं पर इसका इंडिकेटर देखने को मिल जाता है, जो कि थोड़ा उभरा हुआ है। दोनों ही हेडलाइट्स के बीच में आपको Mahindra का वेजिंग मिलता है और मजबूत ब्लैक फाइबर के साथ इसका मेडगार्ड दिया गया है। दोस्तों इस थ्री व्हीलर में आपको फ्रंट में 12 इंच के चौड़े टायर मिलते हैं और साथ ही front telescopic hydraulic shock absorber लगा मिल जाता है। इसके अलावा इसमें शानदार ड्रम ब्रेक दिया गया है, जो चालक को फिसलन और दुर्घटनाओं से बचाते हैं। कुशल डिफरेंशियल के जरिए डायरेक्ट ट्रांसमिशन अतिरिक्त क्लच और गियर की आवश्यकता को समाप्त करता है। इस ऑटो रिक्शा में सात सौ किलोग्राम जी और तीन टायर लगे मिलते हैं। साथ ही एक स्टेपनी भी मिल जाती है। दोस्तों अगर इसके फुल डायमेंशंस को देखें तो यहाँ इस इलेक्ट्रिक रिक्शा की लंबाई दो हज़ार सात सौ अड़सठ एम एम, चौड़ाई नौ सौ पंचानवे एम एम, ऊंचाई एक हज़ार सात सौ चौरानवे एम एम और बेहतरीन व्हील बेस दो हज़ार एक सौ अड़सठ एम एम का दिया गया है। ड्राइवर केबिन को देखा जाए तो यहाँ काफ़ी बेहतरीन लेग स्पेस देखने को मिल जाता है। साथ ही काफ़ी खूबसूरत इसका ब्लैक कलर में डैशबोर्ड दिया गया है। व्हाइट कलर ऑप्शन के साथ इसका हैंडल बार देखने को मिल जाता है। दोस्तों सीट को देखा जाए तो चौड़ी और सॉफ्ट सीट बैक रेस्ट के साथ दिया गया है, जिस पर ड्राइवर आराम से बैठकर गाड़ी को ड्राइव कर सकता है। सामने की तरफ ही आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलता है, जिस पर हर तरह की गाड़ी से रिलेटिव इंफॉर्मेशन शो होता है। हैंडल बार पर आपको इंडिकेटर, हेडलाइट्स, केबिन लाइट और हाई और लो स्पीड मोड का स्विच, हार्न का स्विच लगा मिल जाता है। डैशबोर्ड पर ही आपको वाइपर और डीपर हजार लाइट की स्विच लगी मिलती है। साथ ही मोबाइल वगैरह चार्ज करने के लिए 12 वोल्ट का मोबाइल चार्जर सॉकेट भी इस थ्री व्हीलर में लगा मिल जाता है। दोस्तों पीछे की सीटिंग साइड को देखें तो यहाँ पर दोनों तरफ चौड़े सीट मिल जाते हैं बैक रेस्ट के साथ, जिस पर पैसेंजर बड़े ही सहज तरीके से बैठ सकता है। काफी जगह देखने को मिल जाती है। नीचे लेग साइड में भी जगह अच्छी खासी देखने को मिलती है। यहाँ बैठने के बाद भी आप अपने पैसेंजर का कुछ थोड़ा बहुत सामान वगैरह भी रख सकते हैं। पीछे की दोनों साइड में भी आपको चौड़े बारह इंच के टायर लगे मिल जाते हैं। ब्लैक कलर में मजबूत कैनोपी लगा मिलता है, जो पैसेंजर को धूल, मिट्टी, धूप या फिर बारिश के पानी से बचाता है। दोस्तों अगर इस इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर को पीछे की साइड से देखा जाए तो यहाँ पर आपको काफी बड़ी साइज में दोनों तरफ इंडिकेटर लगे मिलते हैं। साथ ही आपको नंबर प्लेट लगाने की जगह और यहाँ पर अल्फा मिनी का स्टिकर देखने को मिल जाता है। इसके नीचे की तरफ लाल कलर में आपको रिफ्लेक्टर लगा मिलता है। हैवी बम्पर भी आपको सेम गाड़ी की कलर में ही लगा मिलता है, जो पीछे की तरफ से बॉडी को प्रोटेक्ट करता है। रियर सस्पेंशन को देखा जाए तो यहाँ इसके रियर में लीफ स्प्रिंग रियर सस्पेंशन शामिल है। अड़तालीस के डब्ल्यू एच की इसमें शानदार बैटरी क्षमता मिल जाती है। अगर इसके ऑन रोड प्राइस की बात की जाए तो यह Mahindra का E alpha mini e rickshaw की ऑन रोड प्राइस एक लाख साठ हजार रुपए के आसपास आ जाती है। इसके ऑन रोड प्राइस अलग अलग राज्यों या उनके शहरों में अलग अलग हो सकते हैं। बारह से छत्तीस महीनों तक की आपको इस गाड़ी पर फाइनेंस की सुविधा मिल जाती है। अगर आपके पास बजट कम है तो आप कम से कम डाउन पेमेंट यानी कि पचास से साठ हजार रुपए जमा करके भी आप इस गाड़ी को खरीद सकते हैं। बाकी का पैसा आप इंस्टॉलमेंट में जमा कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले किसी अन्य गाड़ी के Review वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार, वंदे मातरम।